सर आपके हम पुर देश में चुनाऊ है आपके हम आखरी चरन में चुनाऊ है आप रोज सुबह सुबह хочешьसवनास बाबा के दर्सन करते है लगता है कि चोदह के बाद कोई मुश्किल हुई है बनारसपन या बनारसवांगी इन सप्सकिश्च और面 मटरा रहा है या कोई मुश् जब से मोदी जी पोरी डोर को जो बढ़ा दिये, यहां यात्रियों का जनसंख्या सहलाब आने लगा, अब सहलाब यह आने लगा कि जो 80-80 जो भोड में कर लेते हैं, दीन में तो उनको दिक्का दिक्कते हैं, क्योंकि उतना सुभधा नहीं हो पा रहा है, जहां दस हैं करने दिन बर में 5-10 लाग आदमी दसना डेली करते हैं, यह है, भीड बढ़ गई है, भीड बढ़ गई है, लोगों को रोजगार बढ़ गई है, छोटे-छोटे जीजे ठेला तुम्चा वालों को रोजगार खाने पीने वालों को बहुत अच्छा बढ़ गया है, जो कि भीग म लोगों को रोजगार बढ़ गया है, लेकिन अब बात कर रहे तो कोई लोग बता रहे थे कि चौदह के बाद से अचानक से महंगाई बढ़ गई है, जो पांच रुपे में चीजे मिल जाती थी, वो पचास रुपे में मिलती है, बाबा को छूने का अधिकार सब को था, हर बनारसी को था, हर पुरे देश के लोगों को था, लेकिन अब बाबा को छूने के पैसे लगते हैं, हर एक बाध रात को फूलता है, यतना समय दिया जाता है, यह कासी वासी अपना समय निकाल लेते हैं इसके लिए, मतलब यह टाईम बाउंड है इसी में, आएना भी घन्ता है, जिसन हम लोग भोल वाले जतना है, हम लोग चार से पांच दिया गया है, जास से पांच दिया तो ये बता रहे थे कि बनारस में हाला कि सुविधाएं चुकि मोदी जी ने कोरिडोर बना दिया और पुरे देश में पुरे दुनिया में काशी का नाम गया आप अपना नाम बताएं सर मैं दिव्यांग रंकर्मी राजकुमार जी मैं कुला कबड़ा से बतोर कर मैं चीजी बनाता हूं और आप क्या पूछना चाहते हैं? मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आप बनारस से हैं, बनारस में चुनाओ भी है, दो बार से मोदी जी लगतार जीत रहे हैं, इस बार महौल क्या है? महल तो देखे ठीक है लेकिन मोदी जी एक चीज को पर ध्यान नहीं दे रहे हैं जो बिर्रोजगार दूसरी बात गरीबी और इन्होंनों जो कारी जो भी किये हैं गंगा या बावा विशनात के कासी डोर बना कर अभी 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 हमारे भाई बोले हैं वाके में बावा जाते थे इसनी भी जूट गई है कि कासी के लोग बहुत कम वा जाते हैं बहुत बन गया बढ़िया लेकिन भी उतना नहीं है हां उनका एक चीज मैं मानूंगा हम लोग जो कलपना किये थे गंगा की बारे में उन्होंने बोला था कि मैं ना आया हूँ न मुझे कोई बुल तो गंगा को निश्चित अपना उनकी सुंद्री करन होगी आज गंगा की जो मैं गंदकी फूल माला गाय मरा हुआ आदमी सड़ा हुआ बहती थी यह सब सफा हो गया और गंगा की घाटों की जो अंधेरा रहता रहा लोग मदिरा पी कर दोना खाकर गाट प्रिक देते रह लेकिन वो चीज आज बंदो गई यह चीज है कि घाटों पर आद लाइट लगकर उजाला हो गया है एक चीज मैं परदानमंति जी से निवेधन करूंगा और मुक्मंत्री जी से जो घाट पर बैठ कर यह आयासी कड़ा नहीं है मा गंगा की गोज है मा गंगा की गोज में अब्सक्राइब करना चाहिए आपनी जो तक्चाहि है यह जो आई यह चाहिए गंगा की जो इस पर रोख लगावें यह बहुत अच्छी बात है यह मैं आपको प्रदानमंत्री करता हो और चैनल वालों को भी निवेधन करता हो मुझे उमीद है कि प्रदानमंत्री जी इस साग्रफ को जरूर सुनेंगा और इस पर कोई परिणाम की तरफ बढ़ा जाएगा आप बने रहें महाखवर के साथ मैं सुधा कर धन्यवाद